Hello everyone, welcome to my channel. आप सभी को नवरात्रि की ढेर सारी शुभकामनाएँ। तो आज है नवरात्रि का प्रथम दिन और मैं करने जा रही हूँ mata rani का shringar। तो पहले मैं स्नान करवा रही हूँ उनको ऐसे ही सादा पानी से, इसमें गंगा जल मैंने मिला लिया है। तो बहुत ज़्यादा स्नान नहीं करवाती हूँ क्योंकि हमारी जो mata rani है वो पीओपी वाले मटेरियल की हैं, इसलिए काफ़ी लोग पूछते हैं तो इसलिए मैं बता रही हूँ। तो पत्थर की होती है तो आप आराम से स्नान करवा सकते हो, पर पीओपी वाले मटेरियल की होती हैं तो बहुत ज़्यादा पानी वानी नहीं करना चाहिए। तो मैं हमेशा सिर्फ नवरात्रि के पहले दिन ही स्नान करवाती हूँ। तो, अ, वीडियो एक्चुअली बहुत ज़्यादा लेट पहुँचेगा क्योंकि हमारे यहाँ थोड़ा नेट का इशू चल रहा है और जो है मे बी एक से दो दिन के बाद पहुँचे। शूट मैंने कर लिया है पर फिर भी लेट हो जाएगा, उसके लिए माफ़ी चाहती हूँ। तो मैंने बहुत ही सुंदर सा mata rani का ये येलो कलर का लहंगा बनाया है जिसमें नीचे रेड कलर की थोड़ा सा रेड कलर भी ऐड किया है। ये है चोली और बहुत सिंपल सा दुपट्टा बनाया है। तो मैंने इस बार बहुत ही डिफरेंट लहंगा बनाया है और मुझे अभी तक का सबसे बेस्ट लहंगा यही लगा जितने भी मैंने बनाए हैं। टाइम बहुत ज़्यादा लगा इसको बनाने के लिए क्योंकि बहुत छोटी छोटी फ्रिल वगैरह मुझे बनानी पड़ी, लेकिन यकीन मानिए बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है, एकदम बाज़ार जैसा लहंगा जो है वो बन के तैयार हुआ है और मार्केट में काफ़ी एक्सपेंसिव भी मिलेगा। मेरे पास ये दोनों ही फैब्रिक जो है वो रखे हुए थे केशव के जन्माष्टमी वाले। तो ये मैं लेकर आई हूँ चोकर हार। तो मैं mata rani के लिए एक चोकर हार लाई हूँ और दो वैसी माला लाई हूँ, बड़ी वाली, मतलब एक थोड़ी शॉर्ट एक और। तो आपके साथ अभी शेयर करूँगी। मैंने सोचा था कि सारी चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर करूँ, वीडियो बनाऊँगी, दिखाऊँगी कि मैं क्या-क्या शॉपिंग करके लाई हूँ। ये एक छोटी माला लाई हूँ, पर क्या हुआ ना कि नवरात्रि के एक दिन पहले ही जो है वो हम सारा सामान लेके आए थे, मैं और मम्मी। तो मेरे इन लॉज आ गए थे उसी दिन नवरात्रि के एक दिन पहले दोपहर में, और हम लोग, अ, लेके लौटे हैं। एक माला मैंने ये ली थी, बहुत सुंदर लग रही थी मुझे। तो क्या था ना कि मैं कोई वीडियो वगैरह शूट नहीं कर पाई, बहुत ज़्यादा घर में लोग होते हैं तो मैं वीडियो वैसे भी नहीं बना पाती हूँ। तो ये मैं बहुत सुंदर से बैंगल लेकर आई हूँ, बहुत छोटे-छोटे हैं और सब चीज़ें एक दूसरे से मैच कर रही हैं। इनका चोकर हार जो है बिल्कुल बैंगल से मैच कर रहा है। तो अभी मैं उस चीज़ से ओवरकम नहीं हो पा रही हूँ कि मतलब कोई मेरे घर पे है तो मैं वीडियो बना लूँ, वो सब चीज़ें मेरी नहीं हो पा रही हैं। होपफुली <laughs> कर पाऊँ मैं। तो क्या था कि उस दिन तो बहुत सारे लोग थे तो मैं बिल्कुल भी वीडियो वगैरह शूट ही नहीं कर पाई। और जो भी मैंने mata rani का, उम, सजाया है ना पंडाल वगैरह, तो दुपट्टा मैं ये डाल रही हूँ साइड से ही, बस ऐसे ही लगाऊँगी। तो क्या था ना, जो भी मैंने पंडाल वगैरह mata rani का अपने घर में जो भी डेकोरेशन की है वो मैंने रात में की है उन लोगों के जाने के बाद। तो वो लोग लगभग नौ साढ़े नौ बजे गए थे। उसके बाद जो है वो मैंने डेकोरेशन दस बजे से करना शुरू किया था क्योंकि म-, किचन वगैरह भी बहुत फैला था, सब क्लीन करने के बाद देन डेकोरेशन किया तो मुझे सोते सोते बारह बज गया था। और अभी आपको दिखाऊंगी आगे जो भी मैंने डेकोरेशन की है। ये है एक लड्डू का लहंगा, आपको पता ही होगा जन्माष्टमी पे मैंने ये ड्रेस बनाई थी। तो पीछे मैंने इसको इस तरीके से लगा दिया है, कुछ डिफरेंट करने की कोशिश की है, तो मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है। ये मैंने मुकुट बनाया है पहली बार, तो मुझे तो बहुत ज़्यादा वो लगा कि बहुत मेहनत का काम है मतलब बहुत मेहनत तो नहीं कहूँगी, लेकिन बहुत स्लो स्लो काम होता है मतलब बहुत ही बारीक वाले काम होता है ना, उसमें मेरी बैंड बज जाती है। तो फिर भी अच्छा बन गया। तो हमारी mata rani तैयार हो गई हैं और बहुत सुंदर लग रही है। मैंने इस बार बाल नहीं लगाए हैं क्योंकि पीछे वो मैंने लगा दिया है ड्रेस, तो वो उससे बहुत अच्छा सा लुक आ रहा है। तो देखिए कितनी सुंदर लग रही हैं। और अब मैं जल्दी से कर दूंगी केशव लड्डू और माधव को रेडी। तो कोई भी नई ड्रेस नहीं बनाई है, जो उन लोगों की येलो ड्रेस है वही मैं पहनाने वाली हूँ क्योंकि मैचिंग हो जाएगा। और अब मैं सीधे ड्रेस जो है वो बनाऊँगी दिवाली पे, उससे पहले मैं कोई ड्रेस नहीं बनाने वाली हूँ। केशव की बर्थडे पे भी आ, हम कुछ नहीं करने वाले हैं, मतलब घर में केक कटिंग वगैरह कर लेंगे। सोचा था कीर्तन वगैरह करेंगे, पर हमारे फ्लोर पे आ, लोग जॉब वगैरह करते हैं तो उन पे टाइम नहीं है, इस वजह से मैं कुछ भी नहीं कर पाऊँगी। तो रेडीमेड ड्रेस जो है वो मम्मी ने ख़रीद ली है बहुत सारी केशव के लिए, पाँच छः जोड़ मम्मी ने लिए हैं, वो मैं आपको नहीं दिखा पाई। तो वो जो है ना ड्रेसेस में उन्हीं में से एक मैं ड्रेस जो है वो केशव को पहना दूँगी। पजामी और टी शर्ट्स हैं बहुत सारी, बहुत सुंदर सुंदर, तो वही पहना देंगे और घर में केक कटिंग कर लेंगे। तो जिस दिन में भी ये वीडियो जाएगा, अब केशव का हो सकता है बर्थडे ही हो उस दिन, क्योंकि ये दो तीन दिन हमारे यहाँ नेट का थोड़ा सा इशू रहेगा और लाइट भी जो है वो नहीं आ रही है, तो उस वजह से वीडियो थोड़ा सा लेट हो जाएगा। तो आज मैंने बहुत समय के बाद पीताम्बरी से स्नान करवाया है, क्योंकि केशव को बहुत टाइम से स्नान नहीं करवाया था मैंने पीताम्बरी से, तो ना बहुत डल डल सा कलर हो गया था, तो मैंने सोचा कि चलो आज करवा देते हैं। तो मैं बस सिंपल सा यही वाला ड्रेस जो है वो पहनाने वाली हूँ और दिवाली पे बनाऊँगी सुंदर सा ड्रेस, तो आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी, क्योंकि अगर मम्मी तब तक चली गई या नहीं भी गई तो भी शेयर कर ही दूँगी, तो मैं अच्छे से वीडियो शूट कर पाऊँगी। और अभी मैं वीडियो बिल्कुल भी नहीं शूट कर पा रही हूँ, मुझे खुद बहुत अफसोस हो रहा है कि मैंने दो दो चैनल जो हैं वो खोल रखे हैं, लेकिन दोनों चैनल में किसी पे भी मैं अपडेट नहीं कर पा रही हूँ, कुछ भी पोस्ट नहीं कर पा रही हूँ। तो समझ नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूँ। कभी मन में आता है चैनल ही बंद कर दूँ, अगर चला ही नहीं पा रही हूँ, लोग इंतज़ार भी करते हैं वीडियो का, तो क्या फ़ायदा मतलब ऐसे खोले रखने से। पर कभी लगता है कि चलो ठीक है, मम्मी चली जाएंगी उसके बाद मैं कंटिन्यू करूँगी वीडियो को, क्योंकि मेरे साथ प्रॉब्लम है, कोई भी घर पे आ जाता है ना तो मेरा वीडियो का काम बिल्कुल ठप हो जाता है, कुछ हो ही नहीं पाता है। तो होपफुली दोबारा से मैं अच्छे से काम कर पाऊँ। तो ना अभी मैंने केशव के बाल लगा दिए हैं और उसके बाद मैं करने वाली हूँ माधव और लड्डू को रेडी, क्योंकि इनके ऑफिस जाने का टाइम हो रहा है। तो मैंने सोचा पहले पूजा वैसे कर ले mata rani की अग्यारी वगैरह, क्योंकि कलश जो है वो हमारे यहाँ जेंट्स ही रखते हैं, तो इनके जाने से पहले कर लें। तो मैंने सोचा केशव की जो आगे का काम है वो मतलब जो भी मुझे सजाना है, सिर्फ इयररिंग्स रह गए, मुकुट पहनाना रह गया है, वो मैं बाद में कर दूँगी। तब तक मैं इनको तैयार कर देती हूँ, पूजा कर भी ली तो भी कोई नहीं है, बाद में कर दूँगी। तो इसीलिए मैंने सोचा पहले लड्डू और माधव को रेडी कर देती हूँ।
उसके बाद मैं आपको दिखाऊँगी कि मैंने कैसी डेकोरेशन की है। इस बार थोड़ी सी डिफरेंट की है और क्योंकि ये अभी अभी शिफ्ट हुए हैं यहाँ पे मतलब नया घर है तो क्या है ना कि मैंने बहुत ज़्यादा ऐसा कुछ भी ताम झाम नहीं किया कि मुझे कील वील ठोकनी पड़े, क्योंकि अभी सब पेंट वेंट करा हुआ है और कील वगैरह ठोकने में सब फिर बेकार हो जाता है, आप निकालो। और यहाँ पर पोस्ट कार्ड कलर करा हुआ है हल्का येलोइश वाला, तो ना अगर वाइट होता है तो मैं पुट्टी से उसको फिल कर देती, जो भी ड्रिल करती या कील गाड़ती, पर अभी इस वाले कलर में कुछ भी नहीं हो सकता। तो इसलिए जो है वो मैंने बिल्कुल ताम झाम नहीं किया है, बहुत सिंपल और बहुत सुंदर सा डेकोरेशन किया है। लड्डू को ब्लू ड्रेस पहनाना पड़ा क्योंकि मैंने इनका वाला mata rani को जो है वो लगा दिया था पीछे। तो ये मैंने कुछ इस तरीके से एक टेबल पे डेकोरेशन की है। ये बंधन बार मैं लेकर आई थी, तोरंग बोलते हैं वो मैं लेकर आई थी, और पीछे एक हैंगिंग्स हैं वो भी लेकर आई थी। तो वो मैंने यहाँ shringar जो है सुहाग का सामान रख दिया है, पहले दिन ही मैं रख देती हूँ। तो हूला हुप आता है ना, उससे मैंने ये पीछे का बैकड्रॉप बनाया है, जो बैकग्राउंड आप देख रहे हैं गोल वाला। हूला हुप से मैंने उसमें जो मेरी माला थी मैंने आपको जन्माष्टमी दिखाई थी, वही बस उसमें लपेट दी है, लाइट लगा दी है। बहुत ही ईजी बन जाता है और बच्चे भी बना लेंगे, बन के तैयार हो जाता है। ऊपर सेम मैंने वही लगाया है जो मैं जन्माष्टमी पे लेकर आई थी, उससे ही मैंने डेकोरेशन कर दी है और सेलो टेप से जो है वो फिक्स कर दिया है। तो केशव भी हमारे हो चुके हैं रेडी और ये देखिए बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं। बस मैंने मुकुट पहना दिया था बाद में और इयररिंग्स और मोरपंख लगा दिया था। तो कितने ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं और mata rani का darbar भी बहुत सुंदर लग रहा है। माफ़ी चाहती हूँ आप लोगों से कि डेकोरेशन में शेयर नहीं कर पाई, क्योंकि सब लोग जब गए थे ना, हूला हुप तो मैंने सबके सामने ही बैठे बैठे यूँ ही बना लिया था, तो मैं वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर पाई। और जब सब लोग चले गए थे तो मेरी हालत बहुत पस्त हो गई थी और मैं बिल्कुल इस कंडीशन में नहीं थी कि मैं वीडियो शूट करूँ। अपना नाइट ड्रेस में पहन के मैंने सब तो शूट किया था। तो बस माफ़ी चाहती हूँ, आशा करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। मैं मिलती हूँ अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय माता दी।